Excel में क्विकली डेटा के ऊपर reports बनाने बेटा तो आपको आना चाहिए Pivot Table या Pivot Table, जो भी आप बोलना चाहो। अलग अलग कंट्री में अलग अलग प्रोनाउंसिएशन होते हैं। तो Pivot Table की कंप्लीट सीरीज मैं आपके लिए लेके आया हूँ। मैंने Excel के ऊपर ढेर सारे वीडियो बनाए, लेकिन अब तक कोई सीक्वेंशियल सीरीज नहीं बनाई थी, तो मैंने सोचा क्यों ना Pivot Table की एक कंप्लीट सीरीज मैं आपके लिए लेके आऊँ। जी हाँ, अब मैं हर हफ्ते तीन वीडियो Excel Tutorial चैनल पे Pivot Table Series के अपलोड करने वाला हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए। ऑलरेडी किया है तो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलेगी ये Pivot Table Series की वीडियो की। बेसिकली ये कंटिन्यू वीडियो चलने वाले Pivot Table को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, हर एक चीज़ को पकड़ पकड़ के सिखाने वाला हूँ। Pivot Table में स्लाइसर क्या होता है, टाइमलाइन क्या होता है, किस तरह से Pivot Table अलग अलग डेटा पे हम बना सकते हैं, हम उससे कैसे समरी निकाल सकते हैं, बेसिकली Pivot Table होता क्या है, ये सारी चीज़ें तो अभी आपको इस वीडियो में पता चलेगी, क्योंकि ये है Pivot Table का पहला वीडियो, इंट्रोडक्शन वीडियो, कि Pivot Table होता क्या है, क्यों ज़रूरत होती है। क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना होगा कि भाई हमारा तो काम ऐसा ही Excel में होता है, हमें Pivot Table की क्या ज़रूरत है। But without using any formula we can get the summarise record. अंग्रेजी डेफिनेशन थी, हिंदी में बताता हूँ कि कोई भी हम यहाँ पे फॉर्मूला नहीं लगाएंगे फिर भी हमें समराइज रिकॉर्ड मिलता है और हम reports बना सकते हैं, हम डैशबोर्ड्स बना सकते हैं। इस तरह के डैशबोर्ड जो स्क्रीन के ऊपर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये dashboard at the end of this series मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, don't worry. और दो चार और भी डैशबोर्ड मैं यहाँ पे इंक्लूड करूँगा, जिससे आपको आइडिया आएगा कि भाई मैं ऑफिस में मास्टर कैसे बन सकता हूँ। तो ये Pivot Table की सीरीज Excel Tutorial चैनल पे आप फॉलो कीजिए। Excel Tutorial चैनल याद रखिए, मेरे और भी चैनल है। लोगों को लगता है कि यार लर्न मोर चैनल है, हमने सब्सक्राइब कर लिया, हमें नोटिफिकेशन आएगा। नहीं, लर्न मोर अलग चैनल है, कंप्लीट टेक्नोलॉजी अलग है। Excel Tutorial चैनल पे आप ये वीडियो देख रहे हो तो इसे सब्सक्राइब करके रखिए, इस पर रेगुलर वीडियो आएगा Pivot Table Series का दोस्तों, और आप Pivot Table में मास्टर बनने वाले हो। तो चलिए सबसे पहला वीडियो में मैं आपको Pivot Table का इंट्रोडक्शन देता हूँ। Pivot Table होता क्या है, कब यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है, क्या क्या बना सकते हैं इससे। आइए पहले वीडियो में हम Pivot Table के बारे में डिटेल जानकारी लेते हैं। मैं सतीश Excel Tutorial चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं Part 1, लेट्स बिगिन। दोस्तों ये है मिस्टर शर्मा जी और इनका एक सीधा सा सवाल है कि भाई मैं Pivot Table का क्यों इस्तेमाल करूं, मुझे Pivot Table की क्या जरूरत है। तो उन्हें ये समझाने के लिए मैंने एक डेटा दिखाया और इस डेटा के ऊपर मैंने उनको कुछ सवाल पूछे। वो सवाल कुछ इस तरह से है, जैसे कि इस डेटा में से मैंने उनको पूछा कि पांच ऐसी कंट्रीज का नाम बताओ जिनका सेल्स ज़्यादा है, या फिर पांच ऐसी कंट्रीज का नाम बताओ जिनका सेल्स बहुत ही कम है, या फिर सब कैटेगरी वाइज यानी कि पांच टॉप सब कैटेगरी का नाम बताओ, या फिर कौन से रीजन में ज़्यादा प्रोडक्ट सेल हो गए ये मुझे उनको बताना है, या फिर कैटेगरी वाइज कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा सेल हुआ है। तो भाई शर्मा जी तो ये डेटा देख के पूरा कंफ्यूज हो गए, उनका फ्यूज उड़ गया। भाई इस डेटा में से मैं कैसे बताऊं आपको इस डेटा के इनसाइट्स, उन्होंने मुझसे कहा। तो मैंने कहा कि अगर आप Pivot Table इस्तेमाल करते हैं Excel के अंदर तो ये इनसाइट्स आप बता सकते हैं डेटा के अंदर के। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आपका जो डेटा होता है वो डेटा रोज और कॉलम फॉर्मेट में पड़ा है, तो उससे आप एक पर्टिकुलर विजुअलाइजेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं Excel Pivot Table की मदद से। तो बेसिकली Pivot Table में होता क्या क्या है ये मैं आपको समझाने वाला हूँ इस वाले वीडियो में। तो सबसे पहले Pivot Table की एक छोटी सी डेफिनेशन हम जान लेते हैं। Without using formula we can get the summarise record of our data. अगर आपको इंटरव्यू में पूछा तो आप ये सिंपल सी डेफिनेशन उनको बता सकते हैं कि भाई हम बिना फॉर्मूला का कोई भी डेटा के ऊपर समराइज रिपोर्ट बना सकते हैं Pivot Table की मदद से। अब समराइज रिपोर्ट हमें सीखने हैं, लेकिन Pivot Table के अंदर क्या-क्या सीखने वाले हैं हम, ये 13 चैप्टर्स हम सीखने वाले हैं, जिसमें pivot table, pivot chart, slicer, timeline, grouping, ungrouping, या फिर Pivot Table की settings, show values as, calculated fields, filter, dynamic pivot table, get pivot table data, या फिर मल्टीपल शीट्स पे Pivot Table कैसे बनाना, ये सारी चीज़ें हम एक साथ सीखने वाले इस बड़े वीडियो के अंदर दोस्तों। और डिस्क्रिप्शन में मैंने इन चैप्टर्स का टाइम स्टैम्प भी दिया है, आप डायरेक्टली उस चैप्टर के ऊपर जंप भी कर सकते हैं। अब Pivot Table करता क्या है बेसिकली, आपका जो डेटा होता है ना बेसिकली वो होता है बहुत ही confusing, right, overwhelming, difficult to understand ordinary human, right. तो कोई भी एक सामान्य जैसे शर्मा जी, उनको मैंने डेटा दिया रोज और कॉलम में, तो वो अंडरस्टैंड होने के लिए उनको डिफिकल्ट है, उनको समझना डिफिकल्ट है, उस डेटा में से इंसाइट निकालना डिफिकल्ट है। तो रोज और कॉलम के डेटा के ऊपर हम टू डायमेंशनल रिपोर्ट्स हम बना सकते हैं Pivot Table की मदद से। साथ में हम चार्ट में विजुलाइज कर सकते हैं Pivot Table की मदद से, और डेटा को स्लाइस करके प्रेजेंट कर सकते हैं। जो जो रिपोर्ट्स हमें प्रेजेंट करने हैं वो स्लाइस फिल्टर लगा के हम प्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम Pivot Table की मदद से कर सकते हैं। तो क्यों ना हम Pivot Table डिटेल में सीखें। तो आइए, एक्सेल शीट मैंने यहाँ पे ओपन करके रखी है आपको दिखाने के लिए। सबसे पहले तो अंडरस्टैंडिंग ऑफ डेटा, किसी भी डेटा के ऊपर डैशबोर्ड बनाना है, मैंने डैशबोर्ड के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया है जो कि आपको पिन कमेंट या आई बटन पे मिल जाएगा। आपको डैशबोर्ड अगर डिटेल में सीखना है तो, लेकिन डैशबोर्ड किसी भी डेटा के ऊपर बनाना है तो आपको पहले स्टेप्स फॉलो करना है अंडरस्टैंडिंग ऑफ डेटा। डेटा को पहले समझना है, तो ये डेटा को समझ लीजिए। आपके पास ए से लेकर आई कॉलम तक डेटा पड़ा है, इसमें लास्ट के दो कॉलम में न्यूमेरिक डेटा आपको दिख रहा है, सेल्स एंड प्रॉफिट, आपकी कंपनी का कितना सेल्स हुआ है, रेवेन्यू कितना जनरेट किया है और प्रॉफिट भी है। अब ये रेवेन्यू कैसे दिया है भाई, रीजन वाइज कितना रेवेन्यू हुआ है, कौन कौन से रीजन में आपको दिखाई दे रहा है, सिटी वाइज भी दिखाई दे रहा है, स्टेट वाइज भी है, कंट्री भी है, कस्टमर का नाम है, ऑर्डर डेट है, कौन से डेट पे ऑर्डर कस्टमर ने किया था, एंड साथ में आपको ऑर्डर आईडी भी मिल रहा है। तो ये लगभग कितना डेटा है, कंट्रोल डाउन एरो प्रेस करता हूँ, ओके 64 रोज यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, और ये कुछ इस तरह से डेटा आपको फिलहाल तो दिखाई दे रहा है, नो इश्यूज। अब इस डेटा के ऊपर 64 रोज मैंने एग्जांपल के लिए ली, यहाँ पे आपके पास थाउजेंड्स ऑफ रोज हो सकते हैं, उसमें डेटा स्प्रेड हो सकता है, बहुत सारा डेटा हो सकता है। मैंने एक ही जनवरी का डेटा लिया, बेसिकली आप देख सकते हैं ऑर्डर डेट के हिसाब से। तो आगे बड़ा डेटा भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से उसके ऊपर भी डैशबोर्ड हम बनाते हैं। पहले तो डेटा आपके सामने इस तरह से। अब सबसे पहले करना क्या है, इसके ऊपर Pivot Table बनाने के लिए कंट्रोल ए, डेटा को पूरा सिलेक्ट करना है, राइट। और एक चीज़, Pivot Table बनाने के पहले एक नोट याद रखो, या फिर क्या बोल सकते हैं डिस्क्लेमर भी याद रखो कि भाई यहाँ पे कोई कॉलम मर्ज नहीं होना चाहिए, मतलब दो कॉलम को एक हेडिंग होना नहीं चाहिए इस तरह से।
ये टॉलरेट नहीं होता है Pivot Table में, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, बराबर। तो हर एक कॉलम को इंडिविजुअल हेडिंग होना चाहिए, इसको अलग हेडिंग, इसको अलग हेडिंग, इसको अलग हेडिंग, इसको अलग हेडिंग, तो हेडिंग अलग अलग सेपरेट होनी चाहिए Pivot Table बनाने के लिए। मर्ज कॉलम्स या रोज में Pivot Table अप्लाई नहीं होता है, याद रखना बहुत ज़रूरी है। इंडिविजुअल कॉलम होना चाहिए हर एक डेटा के लिए। ओके ग्रेट। मतलब आपने यहाँ पे अगर टाइटल ऊपर सेंटर में मर्ज रखा है तो उस टाइटल को सिलेक्ट मत कीजिए Pivot Table के लिए। मतलब आपने यहाँ पे एक इंसर्ट किया रो और यहाँ पे एक टाइटल लिख दिया और यहाँ पे इसको मर्ज एंड सेंटर भी कर दिया टाइटल जो भी है, तो इसको आपको Pivot Table में लेना नहीं है, ये ज़रूरी नहीं है आपको। फिलहाल तो मैंने टाइटल नहीं लिया, डेटा ही लिया बस। ओके, मैंने अंडू किया उसे। कंट्रोल ए, सबसे पहले डेटा सिलेक्ट कर लो, पहली स्टेप्स मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, don't worry. Control A right press किया, उसके बाद आपको इंसर्ट में जाना है। इसके लिए शॉर्टकट की भी मैं आगे चलकर बताऊंगा आपको। इंसर्ट में जाना है, ऊपर इंसर्ट टैब दिखाई दे रहा है आपको, राइट। ओके, इंसर्ट टैब में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में मिलेगा pivot table, recommended pivot tables और टेबल, इस तरह से ऑप्शंस मिलेंगे। अब यहाँ पे जब आपके पास पुराना वर्जन है तो ये रिकमेंडेड Pivot Table शायद ऑप्शन नहीं मिलेगा, पुराना वर्जन रहेगा तो इंसर्ट टैब में ये नहीं मिलेगा, लेकिन Pivot Table तो मिलेगा ही मिलेगा, राइट। 2013 या 10 वर्जन आप यूज़ करो तो यहाँ पे रिकमेंडेड pivot tables नहीं रहता है, ठीक है। इंसर्ट में हम Pivot Table पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ मैं, याद रखिए इस पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। ओके, Pivot Table पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आता है। इस डायलॉग बॉक्स को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे आ रहा है choose the data that you want to analyse. Already we have choose the data, right. अभी हमने ऑलरेडी सिलेक्ट करके रखा है ना data A one two I sixty four, ये हमारा डेटा पड़ा है Pivot Table शीट में। अभी शीट का नाम ही मैंने Pivot Table रखा है, इसलिए वो Pivot Table नाम वहाँ पे आ रहा है। ये देखिए शीट का नाम मेरा Pivot Table है। तो यहाँ पे ये डेटा आ चुका है, मतलब सिलेक्ट हो चुका है। सिलेक्ट द डेटा, जिसके ऊपर आपको Pivot Table बनाना है वो डेटा आपने सिलेक्ट करना है यहाँ पे। अब यहाँ पे एक और ऑप्शन है यूज एक्सटर्नल डेटा सोर्स, तो आप यहाँ पे जाकर डेटा को एक्सटर्नली भी यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं किसी और सोर्स से, जैसे आपका एसक्यूएल सर्वर पे डेटा है वगैरह वगैरह, वहाँ से भी एक्सटर्नली लिंक किया जाता है। फिलहाल तो एक्सेल में डेटा है, यहाँ पे हम इसे ही चेक रखेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पे देखिए choose where you want to pivot table report to be place, कहाँ पे रखना है Pivot Table रिपोर्ट। यहाँ पे दो ऑप्शन है आपके पास कि आपको डेटा कहाँ पे रखना है, न्यू वर्कशीट में रखना है या एग्जिस्टिंग वर्कशीट में रखना है। अब एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे अगर आप चेक करते हो तो यहाँ पे कर्सर आपको रखना है और आपको कहाँ पे रिपोर्ट बनाना है वो आपको लोकेशन देना है। अब एग्जिस्टिंग वर्कशीट में हमारे पास ऑलरेडी ये डेटा पड़ा है, तो मैं चाहता हूँ कि भाई Pivot Table यहाँ पे आ जाए, तो मैं यहाँ पे कर्सर रखूंगा जहाँ पे ब्लैंक है। याद रखिए Pivot Table के राइट साइड में यहाँ पे स्पेस होना चाहिए एग्जिस्टिंग वर्कशीट में जब आप लोगे तो, राइट। यहाँ पे राइट में कुछ डेटा है और आप बीच में यहाँ पे इसे ले रहे हो तो आपका Pivot Table प्लेस नहीं होगा वहाँ पे। तो आप एक काम कर सकते हैं कि भाई आपका जो सोर्स डेटा है, इसे सोर्स डेटा कहा जाता है, जो आपकी एग्जिस्टिंग वर्कशीट है इसे सोर्स डेटा कहा जाता है। अगर सोर्स डेटा में बहुत बड़ा डेटा है तो आप क्या कर सकते हैं, तो आप न्यू वर्कशीट में जाकर न्यू वर्कशीट में आपका Pivot Table को इंसर्ट कर सकते हैं। वो डिपेंड है कि आपको कहाँ पे रखना। अगर आपको लगता है कि भाई नहीं नए वर्कशीट में मुझे लेना चाहिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा डेटा है एग्जिस्टिंग वर्कशीट में, तो फिर आप नए वर्कशीट में ले लो, या एग्जिस्टिंग वर्कशीट में रखना है तो एग्जिस्टिंग वर्कशीट। फिलहाल मैं एग्जिस्टिंग वर्कशीट दिखा रहा हूँ आपको, नए वर्कशीट के साथ भी दिखाऊँ, डोंट वरी। तो मैंने एग्जिस्टिंग वर्कशीट में कर्सर रखा, फिर कर्सर रखने के बाद यहाँ पे पहले कर्सर रखते हैं हम लोग इस ब्लैंक में लोकेशन में, और फिर आप एक पोजीशन ले लेते हैं, राइट। यहाँ पे टॉप में मत ले लो, थोड़ा सा एक दो रो नीचे छोड़ के ले लो, क्योंकि ऊपर फिल्टर वगैरह अप्लाई करना होता है हमें, हम हेडिंग भी दे सकते हैं ऊपर चाहिए तो बाद में। तो यहाँ पे मैंने इसे इंसर्ट कर दिया। देखिए जैसे मैंने इंसर्ट किया, मेरे पास जो एग्जिस्टिंग शीट है उसी में ही Pivot Table का एक बॉक्स आ चुका है। Pivot Table की सीरीज का ये वीडियो तो आगे चलता रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना। साथ ही में मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है और आपको लगता है कि यार सतीश सर से कुछ और कोर्सेज सीखना चाहिए, तो आप डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कीजिए मेरी वेबसाइट की लिंक, जहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज आपको कम रेट में घर बैठे बैठे विथ आईएसओ सर्टिफिकेट सीखने मिलेंगे। जी हाँ, घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज कंप्लीट करने का मौका मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जहाँ पे सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा और वीडियो जब चाहिए तब आप देख सकते हैं। ऐसे कोर्सेज वहाँ पे अवेलेबल है, जाकर खुद चेकआउट कीजिए। वहाँ पे स्टूडेंट ने कुछ रिव्यू दिए, आप पढ़ लीजिए पहले, रिव्यू अच्छे लगे तो ही कोर्स को इनरोल कीजिए, क्योंकि वो जिन्होंने इनरोल किए उनके रिव्यूज़ है दोस्तों। तो जो भी है आप चेकआउट ज़रूर कीजिए। अगर आपको लगता है कि भाई सतीश सर से सीखना है कुछ कोर्सेज ऑनलाइन घर बैठे बैठे, तो ज़रूर चेकआउट कीजिए। फिलहाल तो आगे के टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे Pivot Table में। चलिए ये देखिए यहाँ पे लिख के भी आ रहा है, to build a report choose fields from the pivot table field list. अब फील्ड लिस्ट कहाँ पे, राइट साइड में Pivot Table फील्ड्स का एक टास्क पेन आ जाता है, इसे टास्क पेन कहा जा सकता है। ये देखिए ये टास्क पेन पूरा का पूरा यहाँ पे आ चुका है, लेकिन अगर आपने बाहर क्लिक कर दिया यहाँ पे ब्लैंक स्पेस पे, तो ये टास्क पेन नहीं दिखाई देगा, याद रखिएगा। यहाँ पे इस बॉक्स में आपको क्लिक रखना है, तभी आपको ये Pivot Table फील्ड्स का टास्क पेन नजर आएगा। ये बात याद रखना है। बहुत सारे स्टूडेंट, सर हमने Pivot Table, आपके पास Pivot Table फील्ड लिस्ट आ रहा था, हमारे पास तो नहीं आ रहा है, हमने लिया है Pivot Table. अरे भाई कर्सर इसमें रखो, कर्सर इसमें रखो तभी आएगा, राइट। कर्सर इसमें रख दिया, आपके पास Pivot Table फील्ड लिस्ट है। अगर आपने यहाँ पे गलती से इसे क्लोज भी किया, डोंट वरी, क्लोज भी किया, अभी देखिए यहाँ पे तो नहीं आ रहा है ना, इस पर भी कर्सर है तो भी नहीं आ रहा है। So what we how to do, तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन भी आ रहा है, turn on the pivot table field list to work with the pivot table. भाई Pivot Table में वर्क करने के लिए एटलीस्ट Pivot Table फील्ड तो ऑन कर लो। तो क्या करना है उसके लिए, Pivot Table एनालाइज ऊपर एक टैब दिखाई देगा। ये टैब तभी आएगा, ध्यान से देखिए ये टैब आ रहा है ऊपर, देखिए फोकस भी कर रहा हूँ, Pivot Table एनालाइज ये तभी आएगा, ये Pivot Table एनालाइज ऑप्शन, जब आप इसमें कर्सर रखोगे। कर्सर आपका बाहर है तो वो नहीं आ रहा है, डिजाइन टैब भी नहीं आ रहा है। यहाँ पे कर्सर रखिए, ये देखिए ये दो नए टैब आपके पास आते हैं, right, pivot table analyse and design, इस तरह से। तो अब मैं क्या करूंगा, इसके ऊपर कर्सर रख के Pivot Table एनालाइज में जाता हूं। तो याद रखिए ये नए वर्जन में Pivot Table एनालाइज नाम है इसमें, तो आपके पुराने वर्जन है तो यहाँ पे जाकर चेक करो कि भाई उसमें वर्जन खाली Pivot Table ही आता है, कभी कभी उसमें नाम एनालाइज नहीं आता है, या कभी एनालाइज ही नाम आता है, Pivot Table नहीं है, इतना है याद रखने वहाँ पे। एनालाइज एंड डिजाइन ऐसे दो टैब है। तो फिलहाल यहाँ पे क्लिक करो और क्लिक करने के बाद Pivot Table एनालाइज में जाने के बाद यहाँ पे देखिए फील्ड लिस्ट करके राइट साइड में आपको ऑप्शन मिल रहा है फील्ड लिस्ट, तो इसे ऑन कीजिए। ये ऑन किया, आ गया, राइट। तो पहले ऑन ऑफ करना आपको बताया, कुछ चीज़ें होती है जो बेसिक से आपको पता होनी चाहिए, इसलिए मैंने हर एक चीज़ को बताने की यहाँ पे कोशिश की है। देखिए क्योंकि मैं डायरेक्टली फास्ट फॉरवर्ड नहीं करूंगा हर एक चीज़ को, मैं बताऊंगा एक एक स्टेप पे कहाँ पे मिस्टेक्स होती है, कहाँ पे गलतियाँ होती है।
अब यहाँ पे देखिए अब क्या करना क्या है, तो यहाँ पे Pivot Table फिनिश में आ क्या रहा है जरा देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए ऊपर आपको कॉलम के नाम दिखाई दे रहे हैं, ऑर्डर आईडी, ऑर्डर डेट, है ना, ये फील्ड है, मतलब कॉलम्स, फील्ड से या कॉलम्स इसे हम बोल सकते हैं। तो ये सारे कॉलम है जो कि यहाँ पे डेटा में थे। ये देखिए डेटा के जितने भी हेडिंग्स है ना, वो सभी की सभी Pivot Table में यहाँ पे लिस्ट में आपको दिखाई दे रहे हैं राइट साइड में। और नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है drag fields between areas below. यहाँ पे चार है, filters, columns, rows and values. अब ये चार ऑप्शन यहाँ पे नीचे आ रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे एक सेटिंग है छोटा सा, यहाँ पे सेटिंग में जाता हूँ और कभी-कभी ये field section and area section side by side इस तरह से होता है। तो आपको कुछ कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। फिल्टर्स, रोज, कॉलम्स, वैल्यूज वो यहाँ पे आए और फील्ड लिस्ट यहाँ पे आई है, बस इसका जो व्यू है ना वो अलग है। तो आप ये पहला वाला डिफॉल्ट व्यू रख देते हैं। यहाँ पे अगर व्यू चेंज करके रखा है किसी ने या चेंज है तो कोई कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है। दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि भाई यहाँ से इसका व्यू चेंज होता है, राइट। अब आपको करना क्या है बेसिकली, अब आते हैं Pivot Table के ऊपर। मुझे यहाँ पे एक टेबल बनाना है जिसमें मुझे दिखाना है, अ, कंट्री वाइज सेल्स। तो सबसे पहले मैंने कंट्री कॉलम को क्या करना है, कंट्री कॉलम यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। ये कंट्री कॉलम के ऊपर माउस पॉइंटर लाके, ये कंट्री कॉलम है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर माउस पॉइंटर लाके माउस को लेफ्ट बटन, माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करके रखना है और ड्रैग करके रोज में ड्रॉप करना है। देखिए रोज में क्यों ड्रॉप किया मैंने, क्योंकि मुझे रिकॉर्ड चाहिए था कंट्री का, इस तरह कंट्री यहाँ पे डिस्प्ले होनी चाहिए। अगर मैं कंट्री को वापस ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ, ऐसा click and drag and drop वापस ऊपर रख दिया तो यहाँ से निकल गया। अगर मैं कंट्री को कॉलम्स में रखता हूँ तो मैं हॉरिजॉन्टल रिपोर्ट देख पाऊंगा इस तरह से, मतलब कंट्री यहाँ पे आ जाएगी और उसके नीचे उसका डेटा दिखाई देगा अगर मैं डेटा पुल करूंगा तो। तो ये है यहाँ पे रोज और कॉलम का इंपॉर्टेंस, मतलब आपको कॉलम में दिखाना है तो आप कॉलम में रख सकते हैं, रोज में दिखाना है तो ये ऐसा ड्रैग करके ड्रैग एंड ड्रॉप, किधर भी ड्रैग एंड ड्रॉप क्लिक करके रखना है, माउस का लेफ्ट बटन ड्रैग कर, मतलब क्लिक करके रखना है left button and drag and drop कर देना है, राइट। उसके बाद मुझे कंट्री वाइज सेल्स चाहिए, प्रॉफिट नहीं चाहिए, सेल्स चाहिए पहले। तो मैंने सेल्स कॉलम को यहाँ पे क्या करना है, सेल्स कॉलम को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है वैल्यूज के अंदर। चार चीजें हैं मेरे पास, filters, column, rows and values. Values में आपको वो कैलकुलेशंस वाले नंबर ज्यादातर यहाँ पे लेने हैं, राइट। तो मैंने लिया है सेल्स, लेकिन यहाँ पे सम ऑफ सेल्स ऑटोमेटिक आ रहा है, वो सेल्स का टोटल करके मुझे बता रहा है। मैं इसे जूम करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि भाई मुझे कंट्री वाइज टोटल मिल गया, मैंने कोई फॉर्मूला नहीं लगाया। मेरे पास कितनी कंट्रीज का रिकॉर्ड है वहां पे दिखाई दे रहा है आपको। मेरे पास सात कंट्रीज का रिकॉर्ड है, Austria, Belgium, Denmark, France, Germany, India and Spain. और यहाँ पे कौन से कंट्रीज में कितना सेल्स हुआ है ये यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है सामने सामने, राइट। कितने अमाउंट का सेल्स हुआ है वो बेसिकली टोटल अमाउंट यहाँ पे होके आ रहा है। और इसके लिए मैंने करा क्या है, मैंने बस एक ही चीज़ करी, मैंने कंट्री को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप किया, सेल्स को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप किया। क्या बात है, मैंने कोई फॉर्मूला नहीं लगाया, राइट। तो यहाँ पे इजीली आप रिपोर्ट जनरेट कर सकते हो और इसमें टॉप फाइव कंट्रीज भी आप निकाल सकते हो। तो आप बोलोगे टॉप फाइव कंट्रीज कैसे निकालना है, तो वो तो हम आगे देखेंगे, don't worry. तो सबसे पहले अभी मैंने कंट्री को यहाँ पे ड्रॉप किया। अब मुझे कंट्री के साथ साथ ध्यान से देखिए, इसे टू डायमेंशनल बनाना है। टू डायमेंशनल रिपोर्ट हम इससे बना सकते हैं। तो मैं कंट्री के साथ साथ रीजन भी देखना चाहता हूँ, तो मैं रीजन को यहाँ पे देखिए, रीजन आपको दिख रहा है, ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा कॉलम्स में। वाह, राइट, इंटरेस्टिंग, यहाँ पे देखिए सेंट्रल नॉर्थ एंड साउथ। अब ये ऑस्ट्रिया कंट्री कौन से जोन में आ रही है उसके हिसाब से यहाँ पे आएगा, डेनमार्क कंट्री कौन से जोन में आ रही है और इंडिया कंट्री कौन से जोन में आ रही है। एग्जांपल के लिए ले लो अभी ये data, this is created data, तो यहाँ पे इतना सीरियसली मत हो, एग्जैक्ट डेटा नहीं है, ये क्रिएटेड डेटा है। तो मैंने यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको भाई सेंट्रल जोन में ये आ रहा है, ये नॉर्थ जोन में आ रहा है, ये आपको दिखाई दे रहा है फिर से सेंट्रल जोन में ये चार कंट्रीज़ है मतलब, और ये नॉर्थ जोन में कंट्रीज़ है और ये साउथ जोन में दो कंट्रीज़ है। तो कौन से जोन में कौन सी कंट्रीज़ आ रहे हैं और उसका सेल्स आपको कितना हो रहा है, उस जोन वाइज सेल्स की टोटल भी आपको मिल रही है और कंट्री वाइज टोटल भी, कंट्री वाइज टोटल यहाँ पे आ रहे है राइट साइड में अभी, और जोन वाइज यहाँ पे बॉटम में आ रही है, राइट, मतलब रीजन वाइज, राइट। तो अब मैं रीजन को अगर मैं यहाँ पे ड्रैग करके ड्रॉप करता हूँ और कंट्री को मैं यहाँ पे रखता हूँ तो अब क्या हो रहा है देखिए, राइट, कंट्री का टोटल जो है इस तरह से आएगा, कंट्री कॉलम में चलेगी, रीजन रोल में आ गया, और कंट्री और रीजन मैंने साथ में रख दिया, मैंने रीजन ऊपर रखा है, कंट्री नीचे रखा, ऐसा कर दिया। अब सेंट्रल जोन में जितनी भी कंट्रीज है, सेंट्रल रीजन या जोन आप बोलो, वो सब एक साथ आ रही है। डेनमार्क यहाँ पे नॉर्थ में और साउथ जोन में यहाँ पे इंडिया और स्पेन है। तो आप ऐसे भी रख सकते हैं और इनको आप यहाँ से एक्सपांड की जगह मिनिमाइज कर सकते हैं। एक्सपांड है, ये मिनिमाइज हो चुके हैं। आप इन्हें एक्सपांड करना चाहते हैं, देखिए अभी तीनों जोन के आ रहा है, लेकिन मैं सेंट्रल जोन की कंट्रीज देखना चाहता हूँ, I can see by clicking on this plus button. ये छोटा सा प्लस बटन जो है ना, यहाँ पे क्लिक करके मैंने देख सकता हूँ। तो काफी इंटरेस्टिंग है ना दोस्तों, ये फटाफट आपको यहाँ पे डैशबोर्ड्स, एक छोटे छोटे डैशबोर्ड्स मैं अभी दिखा रहा हूँ आपको, एक छोटा सा रिपोर्ट्स आपको क्विकली मिल रहा है। और इन्हें करने के लिए आपको समी फॉर्मूला लगाना पड़ता, स्टैटिस्टिकल फॉर्मूले यूज करने पड़ते, तब जाके ये रिपोर्ट्स आ जाता, राइट। सम इफ्स करना पड़ता, राइट, बड़ा फॉर्मूला लगाना पड़ता, लंबा चौड़ा। तो ये लगाने की जरूरत यहाँ पे बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये फटाफट आपको रिपोर्ट दे रहा है यहाँ पे बना के, राइट। तो आपको बेसिकली आइडिया आ चुका होगा कि Pivot Table में क्या-क्या चीजें कर सकते हैं। ये मैंने एक स्टार्टिंग बताया आपको कि भाई Pivot Table में कंट्री, रीजन या आपको सेल्स वाइज टोटल निकालना है तो कैसे निकालना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, बेसिक Pivot Table किस तरह से बनाते हैं हमने देख लिया है। Pivot Table में बहुत सारी एडवांस चीज़ें हमें सीखनी है, लेकिन यहाँ पे इंसर्ट में Pivot Table के बाजू में एक और ऑप्शन आपको मिल रहा है, रिकमेंडेड Pivot tables. अगर आपके Excel में ये ऑप्शन नहीं है तो समझो कि आप पुराना वर्जन यूज कर रहे हो, राइट, सीधी सी बात। तो यहाँ पे इंसर्ट में रिकमेंडेड Pivot tables क्या है, क्यों यहाँ पे दिया ये ऑप्शन, क्या होगा इसे देखते हैं। मैं पहले डेटा सेलेक्ट करूंगा, डेटा तो सेलेक्ट करना जरूरी है, कंट्रोल ए कर दिया, सेलेक्ट किया, और फिर मैं जा रहा हूँ यहाँ पे रिकमेंडेड Pivot tables, जो कि मैं फोकस करके दिखा रहा हूँ, क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली वो क्या कर रहा है, यहाँ पे कुछ पिवट आपको रिकमेंड कर रहा है। यहाँ पे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करने की कुछ भी जरूरत नहीं पड़ रही है। वो बोल रहा है कि मैं यहाँ पे जोन वाइज आपको दिखाई दे रहा है, central north south zone wise वो काउंटिंग प्रॉफिट बता रहा है। प्रॉफिट का काउंटिंग तो हमें नहीं करना होता वैसे, लेकिन काउंट प्रॉफिट कितने सेंट्रल जोन में, नॉर्थ जोन में और साउथ जोन में है। फिर यहाँ पे ये वाला है जो सम बता रहा है, ये देखिए sum of sales by region, उसके बाद sum of profit by region, ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको मिल रही है, प्रॉफिट और सेल्स दोनों भी। तो आपको कौन सा Pivot Table लेना है, सपोज मैं ये लेता हूँ एग्जाम्पल के लिए, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और ओके। अगर आपको लगता है कि यार इसमें से नहीं लेना है, आ, मुझे ब्लैंक चाहिए, तो आप ब्लैंक में भी जा सकते हैं, जो कि आप इससे भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ब्लैंक pivot table ऑप्शन इसमें भी है। तो यहाँ पे जाओ और मैं रिकमेंडेड वाला pivot table लेता हूँ। ये देखिए नए शीट में ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये इंसर्ट हो रहा है, नए शीट में हो रहा है, वो एग्जिस्टिंग शीट में नहीं, नई शीट में यहाँ पे एक शीट इंसर्ट हो रही है। जैसे कि आप यहाँ पे जैसे Pivot Table इंसर्ट करते हो, यहाँ पे आपका डेटा रहेगा और ये वाला जो है शीट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें सेंट्रल, नॉर्थ और साउथ जोन का टोटल ऑटोमेटिक आ चुका है। और राइट साइड में अगर आप देखोगे फील्ड लिस्ट में रीजन, और यहाँ पे दिखाई दे रहा है sum of sales, automatically drag and drop हो गया, आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करने की जरूरत नहीं है, राइट। तो आप Pivot Table खुद से बनाना चाहते हैं तो आप क्या करोगे, इंसर्ट में जाओगे, Pivot Table में जाओगे, आपको कैसा चाहिए यहाँ पे पहले तो आपको सिलेक्ट टेबल और रेंज करना होगा जो कि ऑलरेडी सिलेक्टेड है। उसके बाद न्यू वर्कशीट में चाहिए या एग्जिस्टिंग वर्कशीट में। अगर आप एग्जिस्टिंग चाहते हैं तो यहाँ पे कर्सर रखना पड़ेगा और यहाँ पे जाके एक ब्लैंक स्पेस सिलेक्ट करना पड़ेगा। न्यू में चाहते हो तो यहाँ पे बस क्लिक करो, ओके करो, एक नई शीट इंसर्ट हो जाएगी। यहाँ पे देखिए एक नई शीट इंसर्ट हो रही है, शीट टू, और इसके अंदर यहाँ पे आ रहा है Pivot Table थ्री, राइट। यहाँ पे पहले ही Pivot Table मैंने इंसर्ट किया तो इसका नंबर थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो फील्ड्स दिखाई दे रही है Pivot Table फील्ड लिस्ट, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी समझाया आपको, राइट। अगर ये नहीं दिखाई दे तो फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, मतलब ये जो है फील्ड लिस्ट इस तरह से नहीं दिखाई दे, कुछ इस तरह से, तो कोई कंफ्यूज होने की जरूरत। यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन दिया है और यहाँ पे जाकर आप फील्ड सेक्शन चेंज कर सकते हैं, आपको जैसा चाहिए वैसा रख सकते हैं। कभी कभी यहाँ पे नीचे ऑप्शन ही नहीं मिल रहा है तो आप जाओ और यहाँ पे चेकआउट करो भाई, चेकआउट करो कि भाई हाँ ये वाला सिलेक्टेड है कि नहीं प्रॉपरली, और ये क्लोज है हो गया गलती से, तो आपको कौन से टैब में जाना होगा, Pivot Table एनालाइज टैब में जाना है। रिपीट कर रहा हूँ, Pivot Table में कर्सर रखिए, बहुत सारे लोग कर्सर बाहर रखते हैं और बोलते हैं कि मेरे पास एनालाइज टैब आ ही नहीं रहा है सर ऊपर, तभी आएगा जब इसमें कर्सर रखोगे और Pivot Table एनालाइज टैब में जाओ, और वर्जन भी नया होना चाहिए, याद रखिए। हाँ, कुछ वर्जन में खाली एनालाइज ही नाम है, लाइक 2016 में खाली यहाँ पे एनालाइज नाम आता है, Pivot Table एनालाइज नहीं आता है। और इसमें आपको Pivot Table की फील्ड लिस्ट को ऑन करना है। उसके बाद आपको जो reports यहाँ पे तैयार करने वो आप यहाँ से तैयार कर सकते हैं। तो ये Pivot Table बेसिक सा हमने सीख लिया। तो ये था Pivot Table के इंट्रोडक्शन का वीडियो। आपको पता चला कि भाई किस तरह से Pivot Table हम इंसर्ट करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि भाई Pivot Table पूरा एक साथ सीखे तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो मिल जाएगा जहाँ पे Pivot Table का कंप्लीट वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है, जो जाकर चेकआउट कीजिए, आप वो वीडियो पूरा का पूरा एक साथ देख सकते हैं। और आपको लगता है कि नहीं पार्ट वाइज ही मुझे सीखना है, ये पार्ट मैंने सीख लिया तो नेक्स्ट पार्ट आपको सीखना है, तो आप पार्ट वाइज जाइए, इसी चैनल पे आपको मिलेगा, या डिस्क्रिप्शन का वो बड़ा वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही में मैं प्रैक्टिस फाइल भी दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में प्रैक्टिस फाइल भी आपको मिलेगी, चेकआउट कीजिए, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इस प्रैक्टिस फाइल को डाउनलोड करके। फिलहाल तो मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट पार्ट के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना, लोगों को सिखाते रहना। Bye bye.